जी हां, नमस्कार दोस्तों, यदि आप भी बिहार बोर्ड से इंटरमीडिएट यानी कि क्लास ट्वेल्थ की बोर्ड परीक्षा वर्ष 2022 में देने वाले तमाम छात्र एवं छात्राएं हैं तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता होगा ही कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से इंटरमीडिएट क्लास का टाइम एंड टेबल को जारी कर दिया गया है कि किस डेट को कौन सी परीक्षा होनी है। आपको हम बता दें केमिस्ट्री सब्जेक्ट की बात करें तो दोस्तों आपको बता दें केमिस्ट्री की एग्जाम 3 फरवरी 2022 को होगी। तो फाइनली दोस्तों आपको बता दें कि आपके बोर्ड परीक्षा को ध्यान में रखते हुए आप सभी तमाम छात्र एवं छात्राओं के लिए आपका अपने इस चैनल पर आज से बता दें कि ब्रह्म शास्त्र सीरीज को शुरू किया गया है। आपको हम बता दें इस सीरीज में आपको वही क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे जो आपके सीधे एग्जाम में उतरने वाले सवाल है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें एक भी क्वेश्चन इससे बाहर आपके बोर्ड परीक्षा में नहीं आने वाले हैं। जितने भी दोस्तों आपको बता दें कि मॉडल सेट मेरे चैनल के माध्यम से यानी कि दोस्तों आपके अपने चैनल के माध्यम से प्रोवाइड किया जाएगा। जितने भी सेट दोस्तों आपको प्रोवाइड किए जाएंगे एग्जाम तक आते आते सभी वीडियो को दोस्तों आपको देखना है। आपको मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि एक भी क्वेश्चन इससे बाहर नहीं आने वाला है। तो चलिए दोस्तों फाइनली आज की जो क्लास होने वाली है वो सब्जेक्ट केमिस्ट्री की एकदम शानदार जबरदस्त क्लास होने वाली है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। आपको हम बता दें कि इस प्रकार से क्वेश्चन का प्रारूप आपके बोर्ड परीक्षा में देखने को मिलेगा। आप लोग यहाँ पे दोस्तों सैंपल के तौर पर देख सकते हैं, इस प्रकार से कुछ प्रश्न पत्र का प्रारूप आपको देखने को मिलेगा बोर्ड की परीक्षा में। तो चलिए दोस्तों आपको हम सीधे लेकर चलते हैं क्वेश्चन की ओर। आपको हम बता दें आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको याद रखना है कि डेली, जी हाँ जी हाँ दोस्तों आप लोग याद रखिएगा, आज से आपके अपने इस चैनल पर डेली शाम साढ़े छह बजे आपको बता दें कि रोज का रोज वीडियो अपलोड होंगे और सब्जेक्ट का वीडियो आएंगे। अब से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथ सभी का आएंगे। आपको सभी वीडियो को देखना है और अपनी तैयारी को बेहतरीन बनाना है। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आपको हम सीधे लेकर चलते हैं क्वेश्चन की ओर। आपसे एक ही निवेदन है, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें और इस वीडियो को लाइक कर शेयर कीजिए और जितना हो सकता है इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो चलिए आपको हम सीधे लेकर चलते हैं क्वेश्चन की ओर। तो चलिए यहां पर दोस्तों हम फाइनली आ चुके हैं क्वेश्चन की ओर। आपको हम बता दें चाहे आप इंग्लिश मीडियम के बच्चे हो या हिंदी मीडियम के, कोई दिक्कत कोई परेशानी वाली बात नहीं है। आप सभी तमाम छात्र एवं छात्रों को हित में, आप सभी तमाम छात्र एवं छात्रों को ध्यान में रखते हुए आपको बता दें कि आपके अपने इस चैनल की ओर से इस सीरीज को शुरू किया गया है, ठीक है। तो चलिए यहां पर दोस्तों देखिए जो सबसे पहला और मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जेक्टिव आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिख रहा है, आपको हम बता दें इसके अलावा और सब्जेक्ट का वीडियो आएंगे, रेगुलर वीडियो आएंगे और दोस्तों सबसे बड़ी बात कि ऑब्जेक्टिव के साथ प्लस दोस्तों आपको सब्जेक्टिव भी मिलेंगे आने वाले दिनों में। तो फटाफट से दोस्तों करना क्या है, इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि दोस्तों जब तक आप सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तब तक दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो चलिए यहां पर दोस्तों सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि how many types of crystal are found, यानी कि दोस्तों रब्बा कितने प्रकार के होते हैं। आप सभी दोस्तों को पता होनी चाहिए और नहीं पता है दोस्तों जान लीजिए। आपको हम बता दें रब्बा टोटल यहाँ पे दोस्तों चार प्रकार के होते हैं, यानी कि इसका दोस्तों राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं सीधे आपके एग्जाम में उतरने वाले सवाल है। तो सीधे दोस्तों जो भी आपको यहाँ पर क्वेश्चन प्रोवाइड किया जाता है आपके बोर्ड परीक्षा के लिए सारा का सारा काफी इंपॉर्टेंट है। सभी को दोस्तों आपको अच्छी तरह से तैयारी करना है और अपनी तैयारी को और मजबूत करना है। चलिए यहां पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर दो पे। आपको हम बता दें देखिए क्या है कि ज़्यादा बच्चे बिहार में हिंदी मीडियम से पढ़ाई करते हैं, इसलिए दोस्तों मैं आपको हिंदी में ही बताने का समझाने का प्रयास करता हूं, ताकि दोस्तों यहाँ पे बच्चे को जो है काफी जो हेल्प हो सके, है ना। और जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे अपना ऊपर में क्वेश्चन देखेंगे और जो दोनों जो क्वेश्चन सेम ही है, सिर्फ उसको जो है भाषा यहाँ पे दोस्तों चेंज कर दिया गया है, है ना। तो चलिए यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए पूछा जा रहा है कि H2O बर्फ में किस प्रकार के अबंधन, ठीक है, पाए जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इंग्लिश मीडियम वाले कि which of the following bond in found in H2O, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमको पूछा जा रहा है कि H2 जो, ठीक है, इसमें यहाँ पे दोस्तों कौन सा बॉन्ड पाए जाते हैं। तो आपको हम दोस्तों बता दें इसमें जो बॉन्ड पाया जाता है वो, ठीक है, यहाँ पे दोस्तों पाया जाता है हाइड्रोजन बॉन्ड। क्या? हाइड्रोजन बॉन्ड, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे, दूसरा का ऑप्शन नंबर ए। सीधे दोस्तों आपको हम बता दें कि सारा का सारा क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड प्रतिशत दोस्तों लड़ने की गारंटी है। आपको हम बता दें कि पटना के अनुभवी और अच्छे प्रोफेसर के द्वारा एक क्वेश्चन पेपर को तैयार किया गया है, ठीक है। तो चलिए तो चलिए यहां पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। यहां पे देखिए पूछा जा रहा है कि एक फ्राइडे विद्युत कितने कुलम के बराबर होते हैं। यहां पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि one faraday of electricity is equal to how many coulombs. आपको हम बता दें बहुत ही शानदार जबरदस्त क्वेश्चन है। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको जाएंगे ऑप्शन नंबर ए। आप लोग यहां पर देख सकते हैं छियानवे हजार पांच सौ। तो दोस्तों आप लोग याद रखिएगा। चलिए आगे को बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। देखिए जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा रहा है कि inverse of resistance is called, यानी कि दोस्तों प्रतिरोध का उल्टा, यानी कि दोस्तों रेजिस्टेंस का उल्टा क्या हो जाएंगे। तो दोस्तों आपको बता दें इसका दोस्तों जो उल्टा हो जाएंगे वो कंडक्टेंस हो जाएंगे, यानी कि दोस्तों चौथा का ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएंगे। आप लोग हिंदी मीडियम वाले बच्चे यहां पर देख सकते हैं। चलिए यहां पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर पांच पे। यहां पर दोस्तों आपको हम बता दें, मैं आपको एक सेट में, ठीक है, जो भी वीडियो आएगा, मतलब कि दोस्तों एक वीडियो में एक सेट में मैं आपको टोटल 35 ऑब्जेक्टिव प्रोवाइड करूंगा फिजिक्स chemistry बायोलॉजी में और मैथ में 50, ठीक है। लेकिन दोस्तों आपको जो परीक्षा में देखने को मिलेगा वहां पर दोस्तों आपको फिजिक्स chemistry बायोलॉजी में 70 ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेगा, जिसमें आपको 35 का ही जवाब देना है। इसलिए दोस्तों मैं कोशिश करता हूं कि आपको एक सेट में पैंतीस क्वेश्चन ही प्रोवाइड कर सकूं, है ना, ताकि दोस्तों आपके लिए बेहतर हो सके और आपकी तैयारी बेहतरीन तरीके से हो सके। तो चलिए यहां पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव पूछा जा रहा है कि प्रबल विद्युत अपघटय में लैम्डा एम का मान। आपको हम बता दें जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे अपना ऊपर में देखेंगे तो यहां पर दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करता हो, हो जाएंगे आपको ऑप्शन नंबर ए। आप लोग यहां पर देख सकते हैं यहां पर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएंगे, तनु करने पर बढ़ता है, यानी कि दोस्तों इंक्रीजेज ऑन डाइल्यूशन, ठीक है, याद रखिएगा पांचवा का ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहां पे दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर छह पे, जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। पूछा जा रहा है कि रासायनिक अधिशोषण होता है। आपको हम बता दें रस, रासायनिक अधिशोषण जो होता है दोस्तों आपको बता दिए, ठीक है, इरिवर्सिबल इन नेचर होता है, यानी कि दोस्तों छठा का ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। आपको बता दें कि जो भी क्वेश्चन को इसमें सेलेक्ट किया गया है सारा का सारा दोस्तों आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता है कि लगभग दोस्तों अब जो है बोर्ड परीक्षा का जो है समय बहुत मतलब करीब आ चुका है। देखा जाए तो यहाँ पे दोस्तों आपके बोर्ड परीक्षा का समय एक से डेढ़ महीने का बच रहा है, है ना। चलिए यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ पर देखिए काफी इंपॉर्टेंट है। लोहे का मुख्य अयस्क सभी बच्चे बच्चे को पता होगा, आप लोग दोस्तों अपने गुरुजी के पास पढ़े होंगे। है, लोहे का मुख्य अयस्क क्या होता है, तो हेमेटाइट होता है। हेमेटाइट यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। चलिए यहाँ पे दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। देखिए सीधे आपके एग्जाम में उतरने वाले सवाल पूछा जा रहा है कि किस प्रकार के अयस्क का सांद्रण यहाँ पे दोस्तों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पृथक्करण विधि द्वारा किया जाता है। आपको हम बता दें इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे चुंबकीय कण, मैग्नेटिक यहाँ पे दोस्तों पार्टिकल्स, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएंगे एट का। ठीक है, चलिए आगे को बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। देखिए एकदम शानदार क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कॉपर माटे में होता है। आपको हम बता दें कॉपर माटे में दोस्तों C U two, C U two S तथा यहाँ पे दोस्तों एफ ई एस होता है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर आपको बी देखने को मिल रहा है, नाइन का ऑप्शन नंबर बी राइट। चलिए आगे को बढ़ते हैं। यहाँ पे दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर आ चुके हैं टेन पे। यहाँ पे दोस्तों आपको हम बताना चाहेंगे अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक नहीं किए है तो एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का फल होता है। और दोस्तों आपको हम बता दें अपने दोस्तों के पास शेयर आपको जरूर करना है, ये जिम्मेदारी आपकी है। चलिए यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन पूछा जा रहा है, शानदार क्वेश्चन। आवर्त सारणी के ग्रुप पंद्रह में नाइट्रोजन के अतिरिक्त कौन सा तत्व है? आपको हम बता दें ग्रुप पंद्रह में आवर्त सारणी के जो ग्रुप पंद्रह है उसमें नाइट्रोजन के अतिरिक्त एक कौन सा है, तो उसका नाम दोस्तों फास्फोरस है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे टेन का ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहां पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे। पूछा जा रहा है कि डी ब्लॉक के तत्वों को दूसरे किस नाम से जाना जाता है। आपको हम बता दें कि डी ब्लॉक को दूसरा नाम आपको बता दें तो यहां पे दोस्तों आपको हो जाएंगे, ठीक है, संक्रमण तत्व, है ना। क्या हो जाएंगे दोस्तों, डी ब्लॉक को दूसरा जो नाम है वो हो जाएंगे संक्रमण तत्व, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहां पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। यहां पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि जिंक is a, मतलब कि दोस्तों जिंक है एक, जिंक क्या है, तो आपको बता दें जिंक एक सामान्य तत्व है, यानी कि दोस्तों नॉर्मल एलिमेंट है, ऑप्शन नंबर ट्वेल्व का सी। चलिए यहां पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। यहां पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि M N three is an oxidising agent because, यहां पे दोस्तों हमको पूछा जा रहा है कि एम एन थ्री प्लस जो है एक ऑक्सी, यहां पे दोस्तों ऑक्सीकारक है, क्योंकि यहां पे दोस्तों बता दें कि खाली डी का पक्ष के कारण, यानी कि दोस्तों इसका जो राइट ऑप्शन की बात करते हैं आपको हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सी, यहां पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं। चलिए यहां पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के, और यहां पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि आई, तो यहां पर दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए। चलिए यहां पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की ओर, जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। पूछा जा रहा है double bond in alkenes are यहां पे दोस्तों डिटेक्टेड बाय एडिंग। तो यहां पे दोस्तों हमको पूछा जा रहा है कि एल्किन के द्विबंध का पता लगाने को मिलाते हैं, तो यहां पे दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे, ठीक है, लिक्विड यहां पे दोस्तों बी are to, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी।
पंद्रह का ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहाँ पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सोलह पे। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं पूछा जा रहा है कि त्रिबिंब यहाँ पे दोस्तों समावयवीय जिसका संबंध यहाँ पे दोस्तों अध्यारोपित वस्तु दर्पण प्रतिबिंब को कहा जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। क्या हो जाएंगे? ऑप्शन नंबर बी। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं और जिसको हिंदी में समझ नहीं आ रहा है वे बच्चे यहाँ पर दोस्तों इंग्लिश में भी देख सकते हैं। इसका दोस्तों राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आप लोग अच्छे तरह से देख लीजिए। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पे। पूछा जा रहा है कि क्लोरोफॉर्म ऑक्सीजन से प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया कर देता है। दोस्तों आपको हम बता दें ये जो प्रकाश की उपस्थिति में अभिक्रिया कर देता है ये फॉस्जीन देता है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे सत्रह का ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पे। पूछा जा रहा है कि अल्कोहल और फिनोल बनने में एल्केन और यहाँ पे दोस्तों एरिन का एक हाइड्रोजन जिससे यहाँ पे दोस्तों प्रतिस्थापित होता है क्या कहलाता है। दोस्तों आपको हम बता दें इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे ओ एच, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहाँ पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे। यहाँ पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि ग्लस रोल क्या है। आपको बता दें कि ग्लस जो रोल है ये आपको बता दें कि ठीक है, ये दोस्तों आपको बता दें, हाँ ठीक है, ट्राईहाइड्रिक यहाँ पे दोस्तों अल्कोहल है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। यहाँ पे दोस्तों पूछा जा रहा है कि बेंजीन का साधारण हाइड्रोक्सी उत्पन्न है। आपको हम बता दें दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे ऑप्शन नंबर बी, यानी कि दोस्तों फिनॉल हो जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आप लोग एक एक क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक एकदम जो है बढ़िया से माइंड में सेटअप करते हुए चलिएगा, सारा का सारा दोस्तों आपके बोर्ड परीक्षा के लिए रामबाण साबित हो सकते हैं। चलिए यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर इक्कीस पूछा जा रहा है कि यहाँ पे दोस्तों ये जो कंपाउंड दिया गया है इसका दोस्तों हमको आईयूपीएसी नाम पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हम बता दें, देखिए दो मिथाइल लगा है तो हो जाएंगे, देखिए कहाँ कहाँ पे, तो दो और पांच पे, यानी कि दोस्तों वो टू फाइव डाई मिथाइल। और दोस्तों जब फिनोल से, जब बेंजीन से, सॉरी यहाँ पे दोस्तों जब बेंजीन में ओ एच लगा देंगे तो वो फिनोल कहलाएगा, यानी कि दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे two five di methyl phenol, option number A. चलिए चलिए यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पे। पूछा जा रहा है कि क्लोरोइथेन जो है अमोनिया से अभिक्रिया कर क्या देता है। आपको हम बता दें क्लोरोइथेन जो है अमोनिया से अभिक्रिया कर यहाँ पे दोस्तों बता दें कि इथेनेमिन देता है, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे राइट। चलिए यहाँ पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पे। सीधे आपके एग्जाम में उतरने वाले सवाल है। इस वीडियो को अभी तक आप लोगों ने एक प्यारा सा लाइक नहीं किए हैं तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का फल होता है। और अभी तक दोस्तों इस वीडियो को आप लोगों ने शेयर नहीं किया तो शेयर जरूर कीजिए। चलिए यहाँ पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेईस पूछा जा रहा है कि एमाइड और यहाँ पे दोस्तों reduction with L I A L H four gives. तो दोस्तों आपको बता दें ये जो देता है एमाइड जो देता है, आपको हम बता दें इसका राइट ऑप्शन की बात करें तो आपको हो जाएंगे एल्केन, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आपको देखने को मिला एल्केन्स। ठीक है, चलिए यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 24 पे। पूछा जा रहा है कि IUPAC name of H C double O H, इसका दोस्तों आयुपेसिक नाम क्या होगा? तो दोस्तों आपको हम बता दें इसका नाम हो जाएंगे मेथनोइक एसिड, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर सी। चलिए यहाँ पे दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 25 पे। ऑक्जोलिक अम्ल का आयुपेकी नाम है। आपको हम बता दें जो ऑक्जेलिक अम्ल का आयुपेकी नेम है वो आपको बता दें ये हो जाएंगे दोस्तों इथेन डाइओइक अम्ल, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर आपको सी देखने को मिल रहा है 25 का ऑप्शन नंबर सी। चलिए यहां पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे। पूछा जा रहा है कि मिथाइल नाइट्राइल का सूत्र है। आपको हम बता दें यहाँ पे पूछा जा रहा है कि the formula of methyl nitrile is, आपको बता दें कि मिथाइल नाइट्राइल का जो फार्मूला होता है ये दोस्तों आपको होता है सी एच थ्री सी एन, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे, सीधे आपके एग्जाम में उतरने वाले सवाल है आप। तो चलिए यहाँ पर दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 27 पे। पूछा जा रहा है कि साधारण यहाँ पे दोस्तों कार्बोक्सिलिक अम्ल जल में घुलनशील होता है क्योंकि उनके बीच होता है। आपको हम बता दें दोस्तों उनके बीच जो बॉन्ड होता है वो यहाँ पे दोस्तों बता दें कि हाइड्रोजन बंधक होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, यानी कि दोस्तों 27 का ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहाँ पे दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 28 पे। पूछा जा रहा है कि द फार्मूला ऑफ फ्रुक्टोज, सभी दोस्तों को पता होगा, ये तो बहुत ही मतलब, मतलब बेसिक से लिया गया है, बहुत ही आसान है। पूछा जा रहा है कि फ्रुक्टोज, फ्रुक्टोज का सूत्र क्या होगा? तो सभी बच्चों को पता होगा C six H twelve O six हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर 28 का ए। चलिए यहाँ पे दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे। पूछा जा रहा है कि कार्बोहाइड्रेट जो जलाकृत होकर 3 से 10 मोनोसैकेराइड बनाता है उसे कहते हैं, दोस्तों उसे हम कहते हैं ओलिगोसैकेराइड, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे, 29 का ऑप्शन नंबर बी। चलिए आपको हम बता दें कि एक सेट में मैं आपको बता दूं कि 35 क्वेश्चन दोस्तों आपको यहां पर देखने को मिलेगा, जो सारा का सारा आपको बता दें कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, वही क्वेश्चन दोस्तों आपको प्रोवाइड किए जाते हैं। कहे तो दोस्तों 110% आपके एग्जाम में लड़ने की गारंटी है। चलिए यहां पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 30 पूछा जा रहा है कि अमीनो अम्ल में दो सक्रिय मूलक होते हैं। पहला दोस्तों आपको दिया गया है सी डबल ओ एच और दूसरा क्या हो जाएंगे, तो आपको हम बता दें दूसरा जो हो जाएंगे वो दोस्तों आपको हो जाएंगे बॉन्ड एन एच टू, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर आपको सी देखने को मिल रहा है। चलिए यहां पर दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 31 पे, सीधे आपके एग्जाम में उतरने वाले सवाल पूछा जा रहा है कि अल्फा एमिनो अम्ल के पॉलीमर को कहा जाता है। दोस्तों आपको बता दें अल्फा एमिनो अम्ल को, अम्ल के जो पॉलीमर को कहा जाता है प्रोटीन कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएंगे 31 का। चलिए यहां पे दोस्तों आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 32, पूछा जा रहा है कि पोलोथीन किसका बहुलक है। आप सभी दोस्तों को मालूम होनी चाहिए कि पोलोथीन दोस्तों आपको बता दें कि इथीन, इथीन का बहुलक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे। चलिए यहां पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 33 पूछा जा रहा है कि रबर स्टार्च सेल्यूलोज एवं प्रोटीन है। दोस्तों आपको हम बता दें ये जो है ये एक प्रकार का क्या है, प्राकृतिक पॉलीमर है, यानी कि दोस्तों 33 का ऑप्शन नंबर दोस्तों आपको क्या हो जाएंगे, बी हो जाएंगे, नेचुरल पॉलीमर्स है, यानी कि दोस्तों प्राकृतिक, प्राकृतिक पॉलीमर है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए यहां पे दोस्तों हम आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 34 पे। पूछा जा रहा है कि बूना एन तथा बूना एस एक प्रकार है, एक प्रकार का दोस्तों आपको बता दें कि संश्लेषित रबर है, यानी कि दोस्तों आपको बता दें ऑप्शन नंबर बी हो जाएंगे 34 का। चलिए यहां पे दोस्तों क्वेश्चन नंबर लास्ट पे आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर 35, आपको हम बता दें कि इस सीरीज में आपको वही क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाते हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। कहे तो दोस्तों हंड्रेड प्रतिशत आपके एग्जाम में लड़ने की गारंटी है। तो फाइनली दोस्तों आज का जो सेशन यहाँ पे समाप्त हम कर रहे हैं। सबसे पहले इसका दोस्तों सोल्यूशन देखते हैं। आपको हम बता दें कि अब से आपके अपने इस चैनल पर ऐसे ही रेगुलर वीडियो आएंगे, रोज का रोज वीडियो आएंगे। आपको दोस्तों याद रखना है शाम यहाँ पे दोस्तों साढ़े छह बजे, साढ़े छह बजे शाम को रोज वीडियो ऐसे ही आएंगे। ऑल सब्जेक्ट का वीडियो आएंगे, physics chemistry math Hindi English सभी वीडियो आएंगे। आपको सभी को देखना है और अपनी तैयारी को ऐसा मतलब कर लेना है कि सीधे अब की बार सबकी बेड़ा पार। आपको हम बता दें कि बोर्ड की परीक्षा में इस बार सभी बच्चे को तहलका मचा देना है, सिर्फ किसके साथ, तो Study with dharmendra के साथ। चलिए दोस्तों हमको देखिए क्वेश्चन पैंतीस पूछा जा रहा है कि the drug use to reduce fever in none as, मतलब कि दोस्तों बुखार को कम करने के लिए कौन सा यहाँ पे दोस्तों दवा प्रयुक्त है, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट ऑप्शन की बात करते हैं आप हो जाएंगे एंटीपायरेटिक्स, यानी कि दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे एंटीपायरेटिक, ठीक है। तो चलिए तो दोस्तों आज का सेशन यहाँ पे दोस्तों हम समाप्त करते हैं। आपको हम बता दें कि टोटल आपके बोर्ड परीक्षा के लिए यहाँ पे दोस्तों आपके बोर्ड परीक्षा के लिए मस्ट यहाँ पे दोस्तों वीवीआई पैंतीस ऑब्जेक्टिव प्रश्न को देखिए। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि अब से ऐसे ही ऑल सब्जेक्ट का रेगुलर वीडियो आएंगे और आपको बता दें कि आने वाले दिनों में आपको आपके अपने चैनल के माध्यम से सब्जेक्टिव भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो फटाफट दोस्तों इस वीडियो को लाइक करेंगे अपने गुरुजी के लिए और यहाँ पे दोस्तों इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करेंगे फटाफट से लाल बटन दबा के, ठीक है। चलिए तो फिर दोस्तों हम कल मिलते हैं साढ़े छह बजे, याद रखिएगा शाम साढ़े छह बजे आपको फिर एक न्यू क्लास में न्यू वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को वीडियो देखने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।